Hey guys welcome back to Vikram tutorial. एक बार फिर से सभी का स्वागत करते हैं। आज हम लोग लेके आए हैं कोशिका पार्ट टू। पहले पार्ट आप अगर नहीं देखें तो देख लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन पॉइंट बाय पॉइंट। ऐसे जीव जिसकी कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली होती है यूकैरियोट कहलाते हैं, बाकी प्रोकैरियोट कहलाते हैं, ठीक है। तो ऐसे जीव जिसकी कोशिकाओं में केंद्रक झिल्ली होगा उसे यूकैरियोट कहते हैं। लाइसोसोम को कोशिका की आत्मघाती थैली कहते हैं, एकदम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो कोशिका की आत्महत्या की थैली किसे कहते हैं या आत्मघाती थैली किसे कहते हैं? तो लाइसोसोम को कहते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस यानी बिजली घर या शक्ति गृह कहते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है। कोशिका का पावर हाउस यानी कोशिका का शक्ति गृह या कोशिका का बिजली घर किसे कहते हैं? तो माइटोकॉन्ड्रिया। एटीपी का पूरा नाम क्या है? तो एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट, यानी कोशिका की ऊर्जा किसके अंदर में रहती है? एटीपी के अंदर में, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। नेक्स्ट पॉइंट है, माइटोकॉन्ड्रिया में डीएनए राइबोसोम होते हैं। माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर में डीएनए राइबोसोम होते हैं, ध्यान रखना है। अब प्लास्टिड दो प्रकार का होता है, एक होता है क्रोमोप्लास्ट जो रंगीन होता है और दूसरा होता है ल्यूकोप्लास्ट जो श्वेत और रंगहीन होता है। रंगीन नहीं होता, रंगहीन होता है, ठीक है। तो ल्यूकोप्लास्ट से आपका श्वेत और रंगहीन होता है और क्रोमोप्लास्ट से रंगीन होता है। आइए नेक्स्ट पॉइंट की बात करते हैं, क्लोरोफिल वर्णक यानी पर्णहरित क्रोमोप्लास्ट में उपस्थित होते हैं। क्रोमोप्लास्ट ध्यान रखना है। और यही पर्णहरित रंग को जिस हरा रंग में, पत्ता का रंग जो हरा होता है इसी के कारण होता है। और देखिए कोश जितना पॉइंट बताएंगे इस पॉइंट के अलावा भी दिमाग में इसी का पॉइंट अलग तरीके से क्वेश्चन में पूछ सकता है। तो ध्यान रखना है कि जिस तरह का भी क्वेश्चन हो आपको समझ के पढ़िएगा तो आप क्वेश्चन को डील कर सकेंगे। आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट पॉइंट। अब आगे है जीवन की संरचनात्मक एवं कार्यात्मक इकाई को क्या कहते हैं? कोशिका कहते हैं। कभी कभी ऐसा भी पूछ देता है जीवन की संरचनात्मक कार्यात्मक इकाई को क्या कहते हैं? कोशिका कहते हैं या आपका ऊतक कहते हैं। इस तरह से ऑप्शन में मिलेगा तो कोशिका कहते हैं। ल्यूकोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट प्राथमिक रूप से अंगक है जिसमें स्टार्च, तेल, प्रोटीन जैसे पदार्थ संचित होते हैं। नेक्स्ट है कोशिका को रंगने के लिए आयोडीन विलयन या सेफ्रानिन या मेथिलीन ब्लू विलयन का उपयोग करते हैं। अब है लास्ट पॉइंट आज का और कोशिका कंप्लीट हो जाएगा। इसके अलावा भी अगर कहीं कोई भी पॉइंट लगे तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता दीजिएगा, जिससे दूसरे स्टूडेंट भी फायदा उठा सके और आप भी लगातार प्रैक्टिस करते रहे। कोशिका तथा बाह्य पर्यावरण में गैसों का आदान प्रदान विसरण द्वारा होता है और वर्णात्मक पारगामी झिल्ली द्वारा परासरण होता है, ये याद रखिएगा। कोशिका का तथा बाह्य पर्यावरण गैसों का आदान प्रदान विसरण द्वारा होता है और वर्णात्मक पारगामी झिल्ली द्वारा परासरण होता है। और एक कोट है जो हमेशा मैं कोशिश करता हूं लाने का, गुस्सा आए तो रुकना सीखे और गलती हो जाए तो झुकना सीखे, ठीक है। देखिए आज के जमाने में गुस्सा तो आ ही जाता है, तो गुस्सा आए तो रुक जाइए और गलती कभी हो जाए तो झुक जाइए। तो यही के साथ जय हिंद जय भारत। देखते रहिए, सीखते रहिए और एक बार ठान ली कुछ करने का, नहीं रुक जाने का। धन्यवाद। Vikram Tutorial एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां एक बार आप लोग अगर आ जाए तो फिर दोबारा नहीं जाएंगे। Thank you.